गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट हमने प्रीवियस क्लास में इस चैप्टर को रीड किया था और इसके कुछ क्वेश्चन आंसर किए थे, लेकिन और क्वेश्चन आंसर इसके शेष रह गए थे। इसके अपने, हमने कितने दो पार्ट किए थे इसके। अब इसका थर्ड पार्ट अपन करने जा रहे हैं। Your mother son your mother son का अर्थ क्या हुआ? अपनी मम्मी का लड़का। अपनी मम्मी का लड़का अपने क्या लगा? वो अपने रिश्ते में क्या हुआ? Brother B R O T H E R क्या होगा? ब्रदर। क्या आएगा? अपन के रिश्ते में क्या लगेगा? बाई लगेगा। क्या लगेगा? ब्रदर। सेकंड क्वेश्चन लिखा हुआ है a large family. Large family को क्या बोलते हैं? जॉइंट फैमिली। क्या बोलते हैं? तो यहाँ फिल क्या करोगे? J O I N T, joint. Large family को क्या बोलते हैं? Joint family. उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड लिखा हुआ है फादर्स साइड रिलेशन। जो अपने पापा की साइड से रिश्ता होता है उसको अपन किस नाम से बोलते हैं? पैटर्नल। जैसे मम्मी की साइड से होता है उसको अपन बोलते हैं मैटरनल, और पापा की साइड से होता है उसको क्या बोलते हैं? पापा की साइड से क्या बोलते हैं? पैटर्नल। तो पैटर्नल की स्पेलिंग क्या होगी? P A T E R N A L, paternal. ये आपको इसमें फिल करने हैं, इस वर्ड को पूरे कंप्लीट करने हैं। और ये आपको होमवर्क है और नीट एंड क्लीन आपको इस, इसको क्या करना है, कॉपी के अंदर भी, अपनी नोटबुक के अंदर भी इस काम को पूरा कंप्लीट करना है। क्वेश्चन नंबर बी देखो लिखा हुआ है, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन. आपको क्या करना है, इसमें क्वेश्चन लिखा हुआ होगा और आंसर देने हैं। What is a nuclear family? Nuclear family क्या है? न्यूक्लियर फैमिली किसको बोलते हैं? A nuclear family has parents, their children, one और टू, थ्री। न्यूक्लियर फैमिली में कौन होते हैं? अपने पेरेंट्स, भाई और बहन, और कितने हो सकते हैं? टू और थ्री। जैसे अपने मम्मी पापा और अपने भाई और बहन, और बच्चे कितने हो सकते हैं? वन, टू और थ्री। ज़्यादा से ज़्यादा एक, दो या तीन बच्चे और पेरेंट्स, उनको क्या बोलते हैं? Nuclear family. और nuclear family has parents, their children, one और टू, थ्री। सेकंड क्वेश्चन लिखा हुआ, write three sentence on what do you do to help your family. आपको थ्री सेंटेंस लिखने हैं। कैसे, किसके लिखने हैं कि आप इस अपने फैमिली की हेल्प कर सकते हो, उसके बारे में आपको कितने सेंटेंस लिखने हैं? थ्री। तीन सेंटेंस, तीन लाइनें उनके बारे में लिखनी है कि आप फैमिली को हेल्प कैसे कर सकते हो। सबसे फर्स्ट लिखोगे I keep myself neat clean and tidy. I keep myself neat clean and tidy. इसका अर्थ क्या हुआ कि मैं खुद को, अपने आप को हमेशा नीट क्लीन और टाइडी मतलब साफ सुथरा वगैरह रखता हूँ। तो ये क्या हो गया, ये पेरेंट्स की हेल्प हो गई। अगर अपन साफ सुथरे नीट एंड क्लीन नहीं रहेंगे तो अपन को पेरेंट्स नहलाते हैं, पेरेंट्स अपन को कपड़े वगैरह पहनाते हैं, पर अपन खुद अपने आप ही नीट क्लीन रहते हैं।
सेकंड क्वेश्चन है I do my homework regularly मैं मेरा होमवर्क हमेशा रेगुलर टाइम से करता हूँ। कभी मम्मी की, पापा की हेल्प नहीं लेता हूँ, अपने आप काम होमवर्क को टाइम से रेगुलर करता हूँ। I keep my things at proper places और मैं मेरी चीज़ों को सही जगह जगह पे प्रॉपर सही स्थान पे रखता हूँ। समझ आ गया होगा सबको। Thank you.